Hi everyone, you watching Easy English और यहाँ हम सीखते हैं अंग्रेज़ी थोड़ी Hindi की मदद के साथ। आज बात एक ईडियम की which is that's the last straw. अब ये जो है ना बहुत ही आसान ईडियम है और इसे आप बार बार यूज़ करेंगे, एक बार आप इसका मतलब समझ गए तो। इसका डायरेक्ट सिंपल लिटरल मीनिंग ये है कि जब आपकी पेशेंस ख़त्म हो जाए, मतलब आपकी सहन शक्ति ख़त्म हो जाए एक सिचुएशन में, लाइफ में, एक प्रॉब्लम में, when you think कि अब मुझसे और नहीं हो रहा है, that's when you use that's the last straw. अब जैसे last straw है, इस ईडियम में ही कहीं ना कहीं मीनिंग छिपा है। लास्ट से आप याद रखिएगा कि मतलब पेशेंस ख़त्म हो गई है, अब और एफर्ट्स नहीं हो रहे हैं, तो that's called that's the last straw. अच्छा, एक इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ इस ईडियम के बारे में, लेकिन उससे पहले let's focus on stresses. So that's the last straw. As a whole की बात जब हम करेंगे, it would be that's the last straw, that's the last straw. Last पे सबसे ज़्यादा स्ट्रेस होगा, ठीक है। अब मैं इसके बारे में एक इंटरेस्टिंग बात बताती हूँ। ये ईडियम जो है वो एक proverb से आया है। अब वो proverb क्या है? वो proverb था कि it was the last straw that broke the camel's back. ये proverb यूज़ होता था, जिसके बाद ये ईडियम बन गया और आज हमारी भाषा में यूज़ होता है। तो ये कहाँ से आया? इसका मतलब यही था कि मान लीजिए एक कैमल है जो कि एक हे स्टैक लेके जा रहा है या घास लेके जा रहा है अपनी बैक पर, तो last straw यानी आखिरी तिनका जो था उसके कारण कैमल की जो बैक थी वो टूट गई क्योंकि ओवरवेट हो गया। सो कैमल की भी पेशेंस ख़त्म हो गई। So that's how this came up, that's the last straw. और 1760 से 1836 तक इसके बहुत से वेरिएशंस यूज़ हुए हैं, लेकिन आजकल जो सबसे पॉपुलर है वो यही है, that's the last straw. तो अब हम देखेंगे इसके एग्जाम्पल्स ताकि मीनिंग, यूसेज सब कुछ अच्छे से समझ आ जाए। So the first example is she tried to avoid the argument, but last Sunday they fought again.
That was the last straw. ठीक है, तो मान लीजिए कोई किसी कपल के बारे में बात कर रहा है जो मे बी डिवोर्स लेने की राह पर है या सेपरेट होने की राह पर है, तो उसके बारे में बात करते हुए क्या कहते हैं कि उस लड़की ने कोशिश की थी कि आर्ग्यूमेंट ना हो, लेकिन आखिरी संडे को भी वो लोग लड़े थे और वहीं पे उस लड़की की पेशेंस की हद हो गई थी। That was the last straw which led to the divorce या which led to the separation. तो आखिरी चीज़ जो हुई हो जिसके बाद कोई चीज़ ख़त्म हो जाए, टूट जाए या एंड हो जाए, तो उसे कहते हैं the last straw. बिल्कुल उसी की तरह कैमल की तरह कि आखिरी हे स्टैक का तिनका या घास का तिनका जो डला, उसके बाद बेचारे कैमल की बैक ही टूट गई। So that's the last straw. एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि मीनिंग यूसेज अच्छे से दिमाग में बैठ जाए। This mail can lead to his suspension. That, sorry, this could be the last straw. ठीक है, अब मान लीजिए किसी एम्प्लॉय की बात हो रही है जिसके बारे में बहुत सारी कंप्लेंट्स जा चुकी हैं वर्बली, तो अब एक कोई इंसान है जो मेल डालने वाला है, तो उस पर क्या कहा जाता है कि इस मेल के कारण उस बंदे को सस्पेंड किया जा सकता है और यही आखिरी स्ट्रॉ होगा। I hope you got the meaning. I will see you soon.